नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे आज के नई वीडियो में। कैसे हैं आप लोग? I hope ठीक ही होंगे। भगवान आप लोगों को स्वस्थ रखे, मस्त रखे। आज हम लोग दोस्तों बात करने वाले हैं paytm के बारे में। अगर आप लोग paytm के यूज़र हैं, paytm को इस्तेमाल करते हैं, तो आप लोगों के लिए दोस्तों बहुत बुरी यहाँ पर खबर है। स्पेशली अगर आप लोग paytm के ऐप के अंदर रेंट पेमेंट करते हैं, रेंट ट्रांसफ़र करते हैं हर महीने अपने अकाउंट के अंदर, तो यहाँ पर आपके लिए दोस्तों बड़ी जो है बुरी अपडेट आई है। तो आज मैं आपको उसी के बारे में डिटेल में बताने वाला हूँ, तो दोस्तों वीडियो को पूरा देखिएगा। और दोस्तों बता दूँ, अगर वीडियो पे नए हैं, चैनल पे नए हैं, तो वीडियो कर दिए लाइक, चैनल को करें सब्सक्राइब, ताकि मेरी वीडियोस की अपडेट जो है वो आप लोगों को मिलती रहे। और अगर अभी तक आप लोगों ने मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं करा है तो यहाँ पर आप लोगों को मेरे टेलीग्राम चैनल की आईडी दिख रही होगी, जल्दी दोस्तों उसको ज्वाइन जो है आप लोग कर लीजिए। तो चलिए दोस्तों वीडियो को मैं शुरू करता हूँ। दोस्तों आप लोग जानते हैं कि paytm rent payment वाले ऑप्शन को इस्तेमाल कर कर आप लोग अपने बैंक के, खुद के बैंक के अकाउंट में पैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो paytm भी दोस्तों इस चीज़ को समझ चुका है कि उनके जो यूज़र हैं वो खुद ही के बैंक के अकाउंट में पैसे जो हैं बार-बार रेंट पेमेंट करके ट्रांसफ़र जो है वो कर रहे थे। तो पहले दोस्तों यहाँ पर paytm वालों ने कोई भी दोस्तों आप लोगों को यहाँ पर एक ट्रांजैक्शन लिमिट नहीं लगा रखी थी कि आप लोग मंथली इतनी ट्रांजैक्शन जो है कर सकते हैं। पहले आप लोग मंथली अनलिमिटेड दोस्तों रेंट पेमेंट ट्रांजैक्शन कर सकते थे, एक दो बार, तीन बार, चार बार, पाँच बार, छः बार। लेकिन अब दोस्तों अगर आप लोग paytm की ऐप से रेंट पेमेंट करते हैं तो एक मंथ के अंदर आप लोग मैक्सिमम जो है तीन ही बार रेंट पेमेंट का ऑप्शन जो है वो सिलेक्ट कर सकते हैं, यानी तीन ही बार आप लोग रेंट पेमेंट जो है दोस्तों वो आप लोग कर सकते हैं। यहाँ पर हमारे एक सब्सक्राइबर है दोस्तों, उन्होंने मुझे स्क्रीनशॉट शेयर करा। जब उन्होंने दोस्तों फोर्थ टाइम ट्राई करा कि paytm से रेंट पेमेंट करा जाए तो उनको यहाँ पर ये मैसेज आ गया, this transaction can not be accepted as you are allowed a maximum three of rent payments every month, your monthly limit will be reset on the first day of the next month. यानी कि हर महीने मैक्सिमम आप लोग तीन ही बार रेंट पेमेंट कर सकते हैं। और हर महीने यानी जो भी अगले महीने का पहला दिन आएगा, पहली तारीख आएगी, उसके बाद से दोबारा आपके लिए रेंट पेमेंट वाला ऑप्शन खुल जाएगा। लेकिन मैक्सिमम आप लोग एक महीने के अंदर तीन ही बार रेंट पेमेंट कर सकते हैं। तो अब दोस्तों अगर आप लोग रेंट पेमेंट बार-बार इस्तेमाल करते हैं, आपको ज़्यादा अमाउंट लगता है, तो एक ही बार में दोस्तों आप लोग बड़ा अमाउंट रेंट पेमेंट का निका-, करके निकाल लीजिएगा, ताकि दोबारा जो है आपकी लिमिट एक्सीड ना हो जाए। और आपको अगर रेंट पेमेंट का रेंट चाहिए, पेमेंट चाहिए, क्रेडिट कार्ड से पैसे अपने अकाउंट में चाहिए, तो कोई प्रॉब्लम जो है वो आप लोगों को ना फेस करनी पड़े। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, हम मिलेंगे आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।